नवस्कार दोस्तों स्वागता आपका हमारी चैनल बिहारी नॉन्स्टॉप नियोज में तो चलिए बिहार की 10 प्रमुक बड़ी खबरों के बारे में जानते हैं तो खबरों की और रुक करने से पहले एक नजर हेडलाइन्स पर BPSC PT का रिजल्ट जारी 8997 कैंडिडेट्स हुए पास यहां देखे अपना रिजल्ट जल्द जारी हो सकता है इंटर का रिजल्ट टॉपर्स का वेरिफिकेशन समाप्त पटना में कोरोना की स्पीड बढ़ी 50 नए केस मिले NMCH के दो डॉक्टर भी संक्रमित बिहार पंचाया चुनाव को लेकर पटना में 4705 मद्दान केंडर बनाये गए 11 मुख्या के चुनाव लड़ने पर लग सकती है रोक होली से पहले पटना को सौगात आज GM नितिस करेंगे एक और फ्लाइओबर का उदगाटन जाम से मिलेगी मुक्ती 31 मार्च को सुरू होगा भागलपूर से पटना के लिए AC बस, GPS समेथ होगी कई सुविधा बिहार में प्रसासन ने नीजी इसकूलों से मांगा नमांकन का ब्योरा 25 परतिसत सीटों पर करना है गरीब बच्चों का नमांकन गया में बड़ा संक्रवन का खत्रा बस, स्टेंडों पर अधिकारियों की तैनाती हर यात्रियों की होगी जाच BMCH से फिर कुरोना संक्रमित फरार, आइसोलेशन वाड में मरीज का पता दर्ज नहीं विधान सभा में हंगामे की घटना को आरके सिना ने बताया सर्मनाक बोले लोकतंत्र के मंदिर में ना हो इसकी पुन्रा विर्ती अब खबरे विस्तार से बिहार लोकसिवा आयोग ने 66 प्रिलिम्स का रिजल्ट जारी कर दिया है BPSC ने रिजल्ट के साथ साथ फाइनल आंसर की भी जारी किया है इस परिक्षा में सामिल 2,882 अभ्यार्थियों में से कुल 8,997 कैंडिडेट्स पास हुए है BPSC की PT परिक्षा में पास होने वाले अभ्यार्थियों में अनारक्षित वर्ग के 3,497, ECWS के 902, SC के 1503, ST के 78, OBC के 1586 और EBC के 1199 और 232 पिछडे वर्ग की महिलाएं सामिल है BPSC की परिक्षा बिहार के 35 जीलों के 888 परिक्षा केंडिरों पर हुई थी कूल 4,49,450 लाग उम्मिद्वारों को एड्मिट कार्ट जारी किया गया था जिसमें से 2,88,882 उम्मिद्वारों ने भाग लिया था अब व्यार्थि अपना रिजल्ट आयोग की अधिकारिक वेबसाइट www.bpsc.bih.nic.in पर चेक कर सकते हैं बताया जा रहा है कि मुईक परिक्षा मई के अंतिम में या जुन महिने में कराई जा सकती है जल्द ही इंटर्मीडियेट के स्टुडेंट का इंतेजार खत्म होने वाला है बिहार इसकुल एक्जामिनेशन बोर्ड ने टॉपर्स का वेरिफिकेशन कार्य खत्म कर लिया है अब किसी भी दिन बिहार बोर्ड इंटर का रिजल्ट जारी हो सकता है मिली जानकारी के अनुसार बताया जा रहा है कि 23 मार्च मंगलवार को टॉपर्स का वेरिफिकेशन का कार्ज पूरा हो गया है अब 25 या 26 मार्च को बिहार बोर्ड इंटर का रिजल्ट जारी होने की संभावना है हाला कि अभी अधिकारिक तौर पर बोर्ड ने इसे लेकर गोसना नहीं की है बतादे की कोपियों की चेकिंग का कार 19 मार्च तक ही पूरा हो गयी थी इसके बाद बोर्ड ने टॉपर्स वेरिफिकेशन का कार 23 मार्च तक फाइनल कर लिया आपको बतादे की टॉपर्स की जाच के लिए हर साल बोर्ड टॉप 10 हाई स्कोर पाने वाले टॉपर्स का वेरिफिकेशन करता है अब 25 या 26 मार्च को रिजल्ट जारी होने की समाना है बतादे की बिहार बोर्ड इंटर की परिक्षा एक फर्वरी से 13 फर्वरी के बीच आयुजित की गई थी जिसमें 13.84 लाख स्टुडेंट्स सामिल हुए थे होली के मौके पर बाहर से आने वाले लोगों की तदाद और कोरोना की दूसरी लहर ने राजधानी पटना में अचानक से संक्रमन की रप्तार बढ़ा दी है मंगलवार को पटना में 50 नए कोरोना के मरीज मिले हैं इसमें NMCH के दो डॉक्टर भी सामिल है पटना में अब तक कोरोना के एक्टिव मरीजों की संक्या बढ़कर 300 पहुँच गई है पिछले 20 दिनों में संक्रमितों की संक्या दोगूनी से अधिक हो गई है दो मार्च को पटना जीले में एक्टिव मरीजों की संक्या 143 थी बिहार के सबसे बड़े सरकारी एस्पताल PMCH में मंगलवार को 9 कोरोना संक्रमित मिले इनमें साथ पटना के और एक-एक मुंगेर और जहानाबाद के हैं पटना के जिन इलाकों से नए केस मिले हैं उनमें कंकरबाग, बिहार के राजधानी पटना में पटना की प्रसासनिक तैयारी सुरू हो गई है, जिले में कूल 4705 मद्दान के इंदर बनाये गया हैं, सबसे अधिक पालिगंज बेटा और धनरुआ में मद्दान के इंदर है, जिले में पहले 322 पंचायते थी, इनमें 14 सहरी छेतर में चली गई, इसलिए अब नई परिस सीमन के अनुसार 308 पंचायतों में चुना होगा, कूल 4354 वार्डों में वोट पड़ेंगे, सबसे अधिक पालिगंज के 25 पंचायतों में 351 वार्ड है, 112 चलंत मद्दान केंदर बनाये गया हैं, इनमें सबसे अधिक दानापूर प्रकंड में 25 तधा फुलवारी सरीप मे 24 चलंत मद्दान केंदर है, इसके अलावा मानेर में 12 चलंत मद्दान केंदर होंगे, दानापूर के दियारा छेतर में सबसे अधिक चलंत मद्दान केंदर बने हैं, खोली से पहले बिहार की राजदानी पटना को एक बड़ी सौगात मिलने जार ही है, जी हैं, आज मुल्क प्राप्त जानकारी के मुताबिक इस फ्लायोबर का निर्मान करीब 104 करोर रुपेए की लागत से 2015 में शुरू हुआ था और इसे 11 नौमबर 2018 तक तयार होने का लच्छ था बाद में इसकी समय सिमा 31 मार्च 2021 तय की गई थी बत परिवहन निगम भागलपूर पटना के लिए 31 मार्च से अब AC बस सेवा सुरू करेगा इसकी सारी तैयारी पूरी कर ली गई है 30 मार्च को बस पटना से भागलपूर आ जाएगी भागलपूर से पटना का किराया यह बस भागलपूर से रात आट बजे पट परिवहन निगम परिसर से पटना के लिए खुलेगी और दुसरे दिन सोवा 9 बजे यही बस पटना से भागलपूर के लिए रवाना होगी परिवहन निगम के छेत्रिय प्रवंदक असोग कुमार सिंग ने बताया कि होली के बाद पटना में एसी बस आ जाएगी बच्चों की मुफ्त वा अनिवार्ज सिच्छा अधिनियम 2009 के तहट नीजी स्कूलों को अपनी 25 परतिसत सीटों पर गरीब बच्चों का निसूलक नामांकन वा पठन पाठन कराना है जीले की नीजी स्कूलों में इस कानून का पालन नहीं किया जा रहा है नीजी विद्धालेयों की ओर से आटियाय का अनुपालन नहीं करने के संबन में बिहार बाल अधिकार संग्रक्षन का आयोग अभिवाओकों की कई लिखित सिकायते मिल रही है आयोग ने स्वता संग्यान लेकर जीला सिक्षा कारियाले को पत्र लिख कर कहा है कि आटियाय का पालन सुनिश्चित हो नामांकन वर्ज 2021 में अपने जीले में संचालित सभी प्राइवेट स्कुलों में 25% सीटों पर आटी एक्ट की धारा 12 सी के अंतरगत गरीब परिवार के बच्चों का नामांकन कराये नामांकन की रिपोर्ट बिहार बाल अधिकार संग्रक्षन आयोग को 28 मार्ज तक भेजने का निर्देश दिया गया है देश वर राज की COVID-19 के बढ़ते संक्रमन को देखते हुए डियम अविसेक सीग ने मंगलवार को आदेश जारी करते हुए कहा है कि राज के बाहर यथा महाराष्ट गुजरात पंजाब उत्तरपरदेश वर दिल्ली से बसों के माध्यम से आने वाले यात्रियों का बस अटिजन जांच के लिए मेडिकल टीम की प्रतिनियुक्ति करते हुए जांच करना सुनिश्चित करेंगे जांच में जो व्यक्ति संक्रमित पाया जाएंगे उन्हें स्वास्त विभवाग द्वारा निर्गत एसोपी के आलोक में आवैसक कारवाई के लिए भेजा के बाद प्रमानपत्र वा दूसरा डोज लगाया जाने की अवधी 14 दिन पूर्ट कर लिए हो वैसे यात्रियों को कोविड-19 का जांच से मुक्त रखा जाएगा DMCH के आईसोलेशन विभाग से कुरोना संक्रमित एक बार फिर से भाग निकला है अस्पताल में मरीज का पता तक दर्ज नहीं है जानकारी का अनुसार इसके पुर्वी दो मरीज इस विभाग से भाग निकला था बताया जा रहा है कि 13 मार्च को चिकित्सकों ने राउंड के दोरान पाया कि दो मरीज वाड में नहीं है मरीज, सिंग भाड़ा वरतनपुर निवासी बताया जा रहे हैं चिकित्सकों ने अस्पताल रर्जिस्टर पर मरीजों की उपस्तिती के मद्दे नजर जानकारी अं से भाग सकता है विदान सभा में हंगामे की घ an को बीजेपी नेता आरके सिना ने बेहदी दुर्भाईखपून और सरमनाक बताया है आरके सिना ने कहा है कि लोगतंत्र के मंदिर में इस घटना के पुंड्रा विर्ति नहीं होनी चाहिए आरके सिना ने कहा कि कल जो कुछ भी हुआ विहार विधानसभा में माननिया सदस्यों के द्वारा हुआ वहा अतन्ती दुर्भाइकपुन और सर्मनाख है ऐसा विहार में पहले कभी भी नहीं हुआ था मैंने तो 1966-1967 का समाजबादियों का भी वहा काल देखा जब संयुक्त विधायक दल का सरकार थी तो आज के सुर्कियों में बसितना ही बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और रिस्तितारों में सेर जरूर करें धन्यवाद